बच्चों, अब हम उदाहरण 20 पर काम करेंगे। उदाहरण 20, यहाँ भी हमें गुणा करना है और वो गुणा हमें दिया हुआ है 16 गुणित 15। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो संख्या है 16 वो आधार 10 और 6 का योगफल है और ये आधार 10 और 5 का योगफल है। तो इस उदाहरण के लिए हमारे पास दोनों के आधार तो 10 है और विचलन क्रमशः पहली संख्या के लिए धन 6 और दूसरी संख्या के लिए धन 5 है। इन्हें हम लिख लें इस तरह से। इनकी यहाँ जो हमारी संख्या है वो क्या है और उसका विचलन क्या है। तो पहली वाली संख्या जो दी हुई है हमें 16 है, जिसका विचलन 6 है, धन 6 कह दें, और दोनों का आधार हमारे पास 10 है। इस संख्या का आधार 10 और विचलन 6। दूसरी संख्या 15 है, इस 15 के लिए भी आधार 10 है और विचलन धन 5 है। गुणा क्या होगा देखिए, हम दो भाग लिखेंगे, दाहिना भाग इन दोनों का गुणा होगा जो छः गुणित पाँच करने पर हमको तीस मिलेगा। तो यहाँ हम सिर्फ इस इकाई को लिखेंगे और ये जो तीन दहाई है वो हासिल के रूप में हमारे इस बाईं तरफ चला जाएगा। तो आप देखिए कि यहाँ हम क्या करेंगे, कोई भी एक संख्या लें, जैसे हमने सोलह लिया और उसमें दूसरी संख्या के विचलन को जोड़ दें, तो दूसरी संख्या के विचलन पाँच है, तो हमको मिलेगा यहाँ पर सोलह धन पाँच। इसे आप पंद्रह धन छः भी कर सकते थे, दूसरी वाली संख्या धन पहले का विचलन, तो ये आपको दहाइयों के रूप में मिलता और एक दहाई आपको यहाँ से और मिली हुई है। यदि आप इसको फिर से लिखें तो आपको मिलेगा शून्य इकाइयाँ और सोलह धन पाँच दहाइयाँ धन तीन दहाई, तो हमको यहाँ मिलेगा सोलह धन पाँच धन तीन दहाइयाँ, और ये आपको मिलेगा सोलह और पाँच इक्कीस और तीन चौबीस दहाइयाँ, चौबीस दहाई और शून्य इकाई। इसे हम दोबारा फिर से लिखें, हमें जो प्राप्त हुआ था वो ये था सोलह धन पाँच धन तीन, इतनी दहाइयाँ मिली थी और इकाइयों के रूप में यहाँ शून्य बचा था। आप देख रहे हैं ये सोलह और पाँच इक्कीस और तीन चौबीस दहाइयाँ और शून्य इकाई। इसे आप दो सौ चालीस और शून्य का योग कह सकते हैं या सीधे सीधे दो चार शून्य लिख सकते हैं। तो ये जो हमें परिणाम मिला वो सोलह गुणित पंद्रह का परिणाम है, हल है।